Gandhari. Gandhara देश के राजा सुबल के बेटे का नाम शकुनी और बेटी का नाम गांधारी था। बेटा जैसे कुटिल, क्रूर और कपटी था, बेटी वैसी ही सती शिरोमणि थी। गांधारी का विवाह धृतराष्ट्र के साथ हुआ था। ये भारतीय पातिव्रत की सजीव मूर्ति है। जिस समय इन्हें मालूम हुआ कि पतिदेव की आंखें नहीं हैं, उसी समय उन्होंने अपनी आंखों पर पट्टी बंधवा ली। सोचा कि आंखों का सुख जब मेरे पति को प्राप्त नहीं है, तब मैं ही इन आंखों का क्या करूंगी। इस प्रकार इन्होंने आंखों के रहते हुए भी उनका उपयोग करना बंद कर दिया। धन्य इस त्याग को। संसार के किसी समाज में हमको इसकी समता करने की सामग्री नहीं मिलती। स्त्री को संतान पर बड़ी ममता होती है, किंतु गांधारी की प्रतिज्ञा को धन्य है। उन्होंने संतान का मुख देखने को भी आंखें की पट्टी नहीं हटाई। एक राजकुमारी का अंधे पुरुष को पति रूप में स्वीकार करना साधारण साहस की बात नहीं है। गांधारी ने अपने जीवन में कभी इस बात को मुंह पर आने तक नहीं दिया कि एक अंधे के साथ गठबंधन करके उन्होंने अपना जीवन नष्ट कर डाला है। वे जीवन भर तन मन से पति की सेवा करती रही। उनका हृदय भी उदार था। संतान के अनुचित आग्रह को उन्होंने न्याय नहीं माना। एक बार भूखे प्यासे व्यास जी गांधारी के यहां पहुंचे तो उन्होंने महर्षि का खासा आतिथ्य किया। महर्षि के प्रसन्न होकर वरदान मांगने के लिए कहने पर गांधारी ने बलिष्ठ और गुणवान सौ पुत्र मांगे। कुछ दिनों में गांधारी के गर्भ रह गया। दो वर्ष बीत जाने पर भी संतान ना होने से गांधारी चिंतित थी कि उन्हें कुंती के पुत्रवती होने की सूचना मिली। इससे खींचकर उन्होंने अपने पेट पर मुक्का दे मारा तो लोहे की भांति कड़ा मांस का लोथड़ा बाहर निकल आया। योगी व्यास जी सब हाल जानकर वहां पर आ गए। उन्होंने जल्दबाजी के लिए गांधारी को मीठी फटकार बतलाई। इसके बाद वे ऐसा प्रबंध कर गए जिससे उस लोथड़े से सौ पुत्र हो जाएं। सभी स्वभाव सुलभ ईर्ष्या का रूप हमने गांधारी में इसी अवसर पर देखा है। धृतराष्ट्र के अंधे होने के कारण उनका राजाधिकार मारा गया था। गांधारी चाहती थी कि कम से कम उनकी संतान तो ज्येष्ठ होकर गद्दी की हकदार हो जाए, किंतु कुंती के पुत्रवती हो जाने से गांधारी के मनोरथ वृक्ष की जड़ उखड़ गई। इस अवसर के सिवा गांधारी ने कभी कुंती से ईर्ष्या नहीं की।
गांधारी ने बार बार राजा धृतराष्ट्र को चेतावनी दी है कि पांडवों को उनका हिस्सा देकर कौरव कुल की रक्षा कर लेने में ही कुशल है। दुर्योधन को कई बार उन्होंने खासी फटकार बताई है। वह युद्ध भूमि में जाने को तैयार हुआ तो माता से विजय का आशीर्वाद मांगने आया। बड़ा ही नाजुक समय था। और कोई स्त्री होती तो सोचती कि बड़ा लड़का युवराज संग्राम करने जा रहा है, क्या जाने लौटेगा कि नहीं। संतान की भलाई चाहना ही माता का कर्तव्य है। अतएव यह कुपूत हो या सपूत, इसे आशीर्वाद देकर ही युद्ध भूमि में भेजो। परंतु वाह री गांधारी माता, तूने ऐसे समय पर भी न्याय और धर्म का ही पक्ष लिया। साफ कह दिया कि बेटा, तेरा आशीर्वाद मांगना ठीक है, किंतु धर्म के बंधन में मेरे मुंह में ताला लगा दिया है। मैं आशीर्वाद देती अगर तूने मेरी बात मानी होती। मैं तुझे जरूर आशीर्वाद देती अगर पांडवों ने तेरे साथ कुछ अनुचित बर्ताव किया होता, किंतु यहां तो बात ही उल्टी है। मैं तुझे विजय का आशीर्वाद देकर शिष्ट परंपरा को नहीं तोड़ सकती। गांधारी को खबरें मिलती थी कि आज रण क्षेत्र में उनका अमुक पुत्र मारा गया, आज अमुक घायल हुआ। वे कलेजे पर पत्थर रखकर सब सुनती और सहन करती थी। कैसे ना करती। सत्य और धर्म की बेड़ियां जो उनके पैरों में पड़ी हुई थी। पुत्रों के मारे जाने से दुखी होकर यदि वे शाप दे डालती तो निसंदेह पांडवों का सत्यानाश हो जाता। किसी के करे धरे कुछ न होता, किंतु शाप देती किस तरह? हर घड़ी तो उनकी दृष्टि के आगे पुत्रों की करनी का चित्र मौजूद रहता था। पर सहनशीलता की भी एक हद होती है। कुरुक्षेत्र का संग्राम संपन्न हो जाने पर जिस समय गांधारी ने व्यास जी के वरदान से प्राप्त दूरदृष्टि से कुरुक्षेत्र के विभत्स निधन का भयावना दृश्य प्रत्यक्ष देखा, उस समय उस सती के धैर्य का बांध टूट गया। उसने अधीर होकर कहा, श्री कृष्ण, क्या तुम इस गृह कलह को शांत नहीं कर सकते? क्या यह काम तुम्हारी शक्ति से बाहर का था? तुम तो अनंत शक्तिशाली हो। तुम चाहते तो बापुरे दुर्योधन की तुम्हारे आगे एक ना चलती। तुम्हारे प्रभाव में आकर वह तुम्हारी प्रत्येक बात को मानता, किंतु तुमने उपेक्षा कर दी। इसी से यह सत्यानाश हुआ। गृह कलह होने से जो दुर्दशा कौरव पांडवों की हुई, वही तुम यादवों की भी होगी। देने को तो गांधारी ने यह शाप दे दिया, किंतु पीछे से वे पछतावा करने लगी। शाप देने से धर्म की, तपस्या की हानि होती है। इतने दिनों में उन्होंने बड़ी कठिनाई से जिस धर्म धन का संचय किया था, उसका इस तरह अपव्यय हो जाने से वे बहुत ही दुखी हुई। किंतु विधाता के विधान को कौन उलट सकता है? जिस सती ने कभी स्वप्न तक में किसी का बुरा नहीं चेता, उसका वचन क्यों कर खाली जाता? श्री कृष्ण ने इस अभिशाप को नतमस्तक होकर स्वीकार किया।
इस अवसर पर यदि गांधारी शांत बनी रहती, क्रोध को पी जाती, तो उनका मानव चरित्र अपूर्ण रह जाता। मानव स्वभाव सुलभ दुर्बलता ने ही उनको देवकोटि में जाने से बचा लिया है। इससे तनिक पहले उन्होंने भीमसेन से जवाब तलब किया है कि तूने अपने भाई दुशासन का रक्त क्यों पिया, दुर्योधन को अधर्म युद्ध में क्यों मारा, और क्या मेरा ऐसा एक ही बेटा ना था जिसका अपराध कम समझकर तू उसे जीता छोड़ देता? भीमसेन ने उत्तर दिया कि दुशासन का खून मेरे हाथों और होंठों में ही लगा रह गया, गले के नीचे नहीं उतरा। प्रतिज्ञा पूरी करने को मुझे ऐसा करना पड़ा। अधर्म युद्ध किए बिना दुर्योधन को मैं जीत ही ना सकता था। अस्तु यदि व्यास जी पहले से पहुंचकर गांधारी को समझा ना देते तो वे युधिष्ठिर को शाप दिए बिना ना रहती। आंखों पर बंधी हुई पट्टी से छनकर उनकी दृष्टि तनिक युधिष्ठिर के हाथों के नखों पर पड़ जाने से नाखून की रंगत काली पड़ गई थी। उस समय उनकी दृष्टि से कैसी ज्वाला बरस रही थी, यह इसी से समझा जा सकता है। व्यास जी के समझाने पर उन्होंने स्वीकार किया है कि दुर्योधन आदि की भांति मुझे पांडवों पर भी कृपा रखनी चाहिए। गांधारी के सभी लड़के मारे गए। बेटी दोशाला विधवा हो गई। राजपाट पांडवों के अधिकार में चला गया। फिर भी वे महलों में रहती है, अपने पति बूढ़े धृतराष्ट्र की सेवा शुश्रूषा करती है और अतिथि अभ्यागतों को दान दक्षिणा देती है। यह ठीक है कि महाराज युधिष्ठिर की कृपा से उनको किसी बात की कमी नहीं है। प्रत्येक व्यक्ति उनकी आज्ञा का पालन करने को तैयार रहता है। फिर भी गांधारी यह कैसे भूल जाएं कि उनके सौ बेटे नहीं थे। राजपाट पर उनका एकाधिपत्य नहीं था। इसको वे सोचती थी, पर इसके लिए पांडवों को दोष नहीं देती थी। दोष देती थी अपने भाग्य को। भीमसेन की उद्दंडता से दुखी होकर एक बार धृतराष्ट्र और गांधारी ने भोजन करना बंद कर दिया। व्यास जी की सलाह से अब वे घर द्वार छोड़कर वनवास को जाएंगे। ये खबर पाकर युधिष्ठिर बहुत घबराए। दौड़े दौड़े चाचा चाची के पास पहुंचे, उनके पैरों पर गिरकर गिड़गिड़ाए। युधिष्ठिर को उन्होंने समझाया कि तुम्हारे व्यवहार से मुझे रत्ती भर भी असंतोष नहीं। तुमने ऐसा बर्ताव रखा है कि जिसमें हम लोगों को यह मालूम ही ना हो कि हम अनाथ हैं, हमारे बेटे मारे गए हैं और हमारा जीवन दूसरों की कृपा पर अवलंबित है। किंतु अब हमारा चौथापन है, इसलिए सबसे ममता छोड़कर भगवान का भजन करने में ही हमारा कल्याण है। तुम्हारे कहने से हम भोजन करना आरंभ किए देते हैं, किंतु अब हम बस्ती में रहेंगे नहीं। उन्होंने यही किया।
उनके साथ साथ कुंती और विदुर भी गए। लोग दूर तक उन्हें पहुंचाने गए। जंगल में जाकर उन्होंने कठोर तप किया। वे कंद मूल फल खाते और साधना करते थे। ऐसा करते करते दैव योग से एक बार अग्निहोत्र की आग इस सूखे वन में लग गई। चारों ओर धाएं धाएं आग जलने लगी। उसी में जेठ जेठानी के साथ कुंती भी भस्म हो गई। गांधारी गांधार में उत्पन्न हुई। गुरुकुल में ब्याही जाकर सौ बेटों की माता हुई। उन्होंने सब तरह के सुख भोगे, दान पुण्य किए, किंतु कुपुतों की करनी से उनके अंतकाल के दिन इस तरह बीते। अधिक संतानें होने से मनुष्य का सुख भी अधिक मात्रा में मिलना चाहिए। अधिक संतानें होने से मनुष्य को सुख भी अधिक मात्रा में मिलना चाहिए, किंतु कभी कभी इसका उल्टा देखा जाता है। राजा सगर के आठ हजार बेटे थे। जिस ओर इनका दल निकल जाता था, लोग देखकर घबरा जाते थे, किंतु राजा सगर को इनसे रत्ती भर भी आराम नहीं मिला। जिस प्रकार अनायास इतने अधिक पुत्रों की उत्पत्ति हुई, उसी प्रकार अकल्पित रूप से उन सबका प्रलय काल के जीवों की तरह संहार भी हो गया। राजा सगर हाथ मलते रह गए। संसार का इतना उपकार अवश्य हुआ कि उन्हीं सगर सुतों के उद्धारार्थ धरातल पर भगीरथ के प्रयत्न द्वारा भगवती गंगा का आगमन हुआ। यही हाल गांधारी के बेटों का हुआ। यदि वे धर्मपथ पर चलते तो अपने जनक जननी को सुख देने के साथ साथ संसार का भी हित साधन करते, किंतु जिस प्रकार एकाएक उनकी उत्पत्ति हुई थी, उसी प्रकार धड़ाधड़ उनका बंटाधार भी हो गया। बेचारी गांधारी के लिए यह एक स्वप्न सा हो गया।